आज का दिन सिर्फ manu bhaker के परिवार या haryana प्रदेश के लिए नहीं बल्कि पूरे देश के लिए गर्व की बात है। इस वक्त आप उनके माता-पिता के साथ हैं, जरा बताएं किस तरह का माहौल है और इस जीत पर क्या कहते हैं उनके परिवारजन।
मैंने कहा इसमें सब चल रहा है, मेरे को मरवाओ।
देखिए, बिल्कुल पूरे देश के लिए बड़ा गर्व का पल, manu bhaker ने जीता पहला ब्रॉन्ज और इसके बाद पूरे परिवार के चेहरे पर जो हंसी है ये आप महसूस कर पा रहे हैं और तमाम लोग, इलाके के जो तमाम लोग हैं वो लगातार पहुंच रहे हैं, बधाइयों का सिलसिला जो है वो लगातार जारी है। माँ से जानते हैं उनकी, सुमेधा जी हमारे साथ हैं। सुमेधा जी, आज का पल कितना महत्वपूर्ण आपके लिए, क्या मन में चल रहा है?
मैं तो आप सभी लोगों की खुशी को देख के, मनु के प्रति प्यार को देख करके मेरी खुशी तो मुझसे समाहित ही नहीं हो पा रही है। मेरी खुशी कहाँ गई? मैं तो आप लोगों में देख रही हूँ कि आप लोग इतने खुश हो।
ये तो गुलाब का फूल आपको आज पतिदेव भी दे रहे हैं,
देंगे ही, बेटी ने जो मेडल लिया आज,
बेटी ने जो मेडल लिया है, तो कितने
जो मैंने मेहनत करी है वो भी एक बार दिल से बता दे तो अच्छी बात है। ये तो मर्चेंट नेवी में थे तो छः महीने में आते थे। हमारी लाइफ में, हमारी लाइफ में क्या हुआ, हम माँ बेटे ने गांव में ससुराल में ज़िंदगी कैसे बीती है, इनका, इनको थोड़ी पता होता है, क्योंकि उस समय तो फ़ोन भी नहीं होते थे। तो बड़ी तकलीफें सही हैं वैसे तो, कोई नहीं, तकलीफ से, तकलीफों से निकल के आगे बढ़ना एक ज़िंदगी है। तो मैंने मतलब कहीं पे भी जिंद, मैं कोटा में देख लो, दिल्ली में कहीं पे भी किसी बच्चे के साथ कुछ होता है ना तो मुझे तकलीफ होती है, यार शायद इस बच्चे की माँ मैं होती तो इस बच्चे को आज ये नहीं करने देती। मुझे पता ही नहीं क्यों है ना, हर एक बच्चे से ना जुड़ाव सा ये रहता है कि कोटा में कितने बच्चे सुसाइड करते हैं। मैं बोलती हूँ कि उस बच्चे के साथ मैं वहाँ होती ना, उस बच्चे को मैं सुसाइड नहीं करने देती थी। मेरे अंदर इतनी शक्ति है कि उस बच्चे को मैं मोटिवेट करती कि बेटा तुम जिंदगी में देखो मेहनत करने के लिए आए, कभी हम हार गए कभी हम जीत गए।
मोटिवेशन की बहुत, मोटिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और यही वजह है कि पति मर्चेंट नेवी में देश की सेवा वो वहाँ कर रहे हैं और आपने देश की सेवा यहाँ की, बेटी को बड़ा खिलाड़ी बनाकर देश की सेवा, देश के लिए मेडल लेकर।
हाँ हाँ हाँ। और जब तक जिंदगी में तकलीफें ना हो ना तो मजा नहीं आता सक्सेस होने का। जी।
तो आज जब मनु ने मेडल जीता है तो कौन सी ऐसी चीज़ जिसको सबसे ज़्यादा याद कर रहे हैं और कौन सी ऐसी चीज़, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि आपको पता कैसे चला, क्योंकि मैं देख रहा था कि आपने मैच नहीं देखा है, आप एक डायरी और कागज़ और पेन लेकर बैठी थी।
नहीं देखा मैं, शायद आप लोगों ने कभी मनु के साथ में मुझे देखा नहीं होगा। बहुत सी मीडिया मुझे जानती है कि जब मनु के मैच होते हैं तो मैं क्या करती हूँ, या तो मेरे पास मेरी डायरी होती है तो मैं उसमें लिखने लग जाती हूँ, अपने भावों को उसमें उजागर करती हूँ, या फिर जैसे मेरा फ़ोन होता है तो मैं फ़ोन में अपना कुछ लिखने लग जाती हूँ। तो मैं अपने आप को बिजी सा ही रखती हूँ। यदि मेरा ध्यान मनु की तरफ जाता है तो मेरे अंदर ना हलचल होनी शुरू हो जाती है। तो फिर मैं अपने आप को कंट्रोल करने के लिए अपने शब्दों को अपनी नोटबुक में उकेरने लग जाती हूँ कि मेरे अंदर जो भी चल रहा है मैं अपनी डायरी में लिखूँ। जी
अब अब मैं आपके साथ साथ मनु के पिता को भी शामिल कर लेता हूँ।
<laughs> जी।
आप बताइए सर, कैसे पता चला, सबसे पहले फोन किसका आया और उसके बाद पहली प्रतिक्रिया क्या है? मन, दिल, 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 दिल।
फोन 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 तो सुबह से बंद था, कल से बंद था बल्कि, और एएनआई के पत्रकार ने बेल बजाई और उसने बताया कि मनु का मेडल आ गया।
उसे, उसे पहले मनु की मम्मी ने बताया, वो जैसे उठने लगा कौन आया,
नहीं ना, नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा नहीं था। ये हनुमान जी, हनुमान जी की प्रार्थना कर रहे थे और मेरे पास फ़ोन रखा हुआ था। सोसाइटी में जो हमारा जो परिवार है वो एक छोटा सा थिएटर में उन्होंने एक वो देख रहे थे, मनु को लाइव देख रहे थे, तो वो, वो दे रहे थे टाइम टू टाइम उसमें। तो मैं 10 मिनट में 15 मिनट में फ़ोन को ऑन करके देख रही थी लिखने के साथ साथ। तो मैंने इनको ये कहा कि मनु ने ब्रॉन्ज जीत लिया, तब ये आए एकदम, तब बोला कि अब मैं फ़ोन खोल लूँगा। मैंने कहा अभी खोलो, अब बतियाओ, जो बातें करनी करो।
दिल में पहली भावना क्या आई जब पता चला?
मेरा फोन बंद, बैल बज गई तब तक भावना आने से पहले बाहर देखा तो पत्रकार हैं एएनआई के, तो फिर आप लोग आ गए। उसके पाँच मिनट बाद में भावना किधर आई,
अब क्या कहेंगे आप, क्या कहना चाहेंगे? बेटी से बात हुई आपकी, अगर बात होती है तो उसको पहला मैसेज क्या देंगे, क्या किस तरह से बधाई देंगे बेटी?
मैं, मैं पीछे, पीछे से सुनूंगा, मम, मम्मी बात करेगी, मैं तो पीछे से सुनूंगा, बीच में मनु को दिख जाएगी तो मनु हेलो कैसी हो, बस इतना ही पूछूंगा मैं तो बाद में।
हम तो कोई मैसेज नहीं देते, हम तो हंसाते हैं बस। ये ना कई बार उसके मैच को लेके बात करते हैं, मैं कोशिश करती हूँ कि कुछ ऐसी बात बताऊं बेटी हंसे, बेटी के चेहरे पर मुस्कुराहट आए, खिलखिलाहट आए, मुझे ये वही सब देखना होता है।
लेकिन, लेकिन हमने देखा कि बड़ा संघर्ष आपने किया कि गांव में आप रहते थे और उसके बाद आप शहर तक पहुंचे, शहर में आके आप फरीदाबाद आए, फरीदाबाद में एकेडमी में आपने ट्रेनिंग ली, लंबा सफर।
हाँ
इस लंबे सफर को अगर मैं छोटे में पूछना चाहूं, जी जी बताइए बताइए।
नहीं, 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 गलत, गलत, गलत हो गया, गलत हो गया। फरीदाबाद में कोई एकेडमी में नहीं आए हम, हम गांव में रहते थे, गांव से हम चरखी दादरी में रहे और गांव के जो स्कूल में वहाँ पे मनु ने शूटिंग सीखी, वहीं पे यूनिवर्सल स्कूल में ही मनु ने जब तक वर्ल्ड चैंपियन बनी और कॉमनवेल्थ जीता तब तक मनु की मम्मी प्रिंसिपल थी वहाँ पे, और वहाँ तक रहा। उसके बाद जब मनु ने कॉलेज में एडमिशन लिया तभी हम मनु के साथ में यहाँ पे आए।
अब, अब माता जी के पास आ जाता हूँ, माता जी आप बताइए।
अभी मैं बताती हूँ, अभी बीच में नहीं बोलना आप, ठीक है।
जी सुमिता जी बताइए।
जब एक हम बेटियां जब बहू बन के ससुराल में आती है ना, उसको उनको आज भी एक जो सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है। मैं एक ऐसे माहौल से निकल के आई हूँ और अपने आप को बहुत ज़्यादा खुद को ही मोटिवेट करती रही हूँ। मैं, मैं स्कूल में मैंने 15 साल मैंने काम किया स्कूल में। मेरे ससुराल वालों ने किसी ने मेरा साथ नहीं दिया, इन्होंने मेरा साथ दिया है। इन्होंने, मैंने कहा, मैंने इनको ये कहा कि मैं यार मुझसे ना काम नहीं होता, मैं काम नहीं करूँगी, मुझे स्कूल में पढ़ाना बच्चों को अच्छा लगता। बोले ठीक है, तो इन्होंने स्कूल भी मुझे खोल के दिया और उस स्कूल में पढ़ाने जा रही हूँ तो मेरे अपने ससुराल के जो जन हैं वो बिल्कुल खुश नहीं थे, वो ताना मारते थे तरह तरह के। फिर भी मैंने कहा कोई नहीं, बात नहीं है, बढ़ के बस।
अच्छा, मैं जब, मैं जब आपको सुन रहा था तो मैं ये सुन रहा था कि आपने इन दो तीन दिनों में फोन पूरी तरह से बंद रखा था, किसी के संपर्क में आप नहीं थे, नातेदार रिश्तेदारों तक से बात नहीं कर रहे थे, वो क्या कहानी है?
जी जी हाँ हाँ जी नहीं करते। वो यही था कि आ, सब मेडल की बातें करेंगे तो हमें प्रेशर नहीं बनाना है। हमें जो बेटी, बस मेरे ये था कि जो मेहनत मनु ने करी है ना वो मेहनत दिख जाए, बस रंग ला दे, नहीं तो फिर मुझे बेटी को शूटिंग से हटाऊंगी मैं, क्योंकि इतनी तकलीफ वो बर्दाश्त करती है ना, कितनी बर्दाश्त करेगी, बच्ची टूट जाती है अंदर से। उसकी तकलीफ मुझे पता है, पल पल की उसकी खुशी का एहसास होता है, उसके जो मेहनत का एहसास मैं करती हूँ उसके साथ पल दर पल मैं उसके रहती हूँ, तो माँ से ज़्यादा शायद कोई नहीं बता पाएगा कि उसका बच्चा कितनी मेहनत करता है।
तो ऐसी कौन सी चीज़, जैसे लास्ट टाइम अगर आपसे पूछूं, आपसे पूछूं लास्ट टाइम, जी मैं कुछ और कह रहा था, लास्ट टाइम आपकी मनु से कब बात हुई, क्या बात हुई वो बात
आपने टॉपिक से हटा के मुझे यहाँ क्यों ले आए आप? मैं बता रही थी कुछ, आप मेरे को हटाया क्यों टॉपिक से? हाँ जी, मेरी कल शाम को ही हुई थी बात। बातें मनु कपड़े प्रेस करने की कह रही थी, बोली मम्मी आपने मुझे प्रेस करना नहीं सिखाया, प्रेस सिखा देते तो आज मैं कर लेती। मैंने कहा बेटा काम करने के लिए तो पैदा किया ही नहीं, जिंदगी में काम तो मनुष्य कभी भी कर लेगा, कुछ अचीव करो, अचीव करो कुछ ताकि दुनिया में याद करे। तो इसलिए मैंने कहा ये तो कभी भी सिखा दूंगी मैं, ये दिक्कत मत कर। फिर मैंने वीडियो में वो प्रेस दिखाई मैंने कि बेटा ये करो वो करो, पापा ने बताया कि कैसे चलाना कैसे ऑन करना है, ये उन्होंने बताया।
इ, इ, इसमें पानी डालना है इसको।
आप कुछ बता रही थी बीच में, मैंने उस समय काट दिया।
हाँ, मैं बीच में बता रही थी कि जब हम कुछ करना चाहती हैं ना ससुराल में महिलाएं, हमारे अंदर बहुत जोश होता करने के लिए, और उनको दबा दिया जाता है कि तुम कुछ भी नहीं हो, तुम कहाँ जाओगी, क्या करोगे करके। तो वो सब मैंने बहुत बर्दाश्त किया है। फिर जब बेटी ने जन्म लिया तो मैंने कहा जो आज मैं सहन कर रही हूँ कल को मेरी बेटी को भी सहन करना पड़ेगा, मुझे तो ये ज़िंदगी अपने बेटी को नहीं देनी है। तब मैंने इनको कहा कि मुझे ना गांव से निकलना है, मुझे कहीं बाहर जाना अपने बच्चों को लेके, मैं गांव की ज़िंदगी में ना अपने बच्चों को नहीं डालने वाली हूँ। फिर बोले ठीक है जहाँ मन करे बच्चों का एडमिशन करवा दे, जहाँ मन करके रह ले। फिर मैं भिवानी चली गई लेके, फिर वहाँ से मैं चरखी दादरी आ गई बच्चों को लेके, फिर स्कूल में आते जाते रहे वहीं से ही, कम से कम स्कूल में दिन में रह लें, शाम को तो, शाम को तो बच्चे आ जाएं ना। जैसे एक, एक जो एक नकारात्मक सोच के बीच में जो मैं रह रही थी, बच्चों को कम से कम वहाँ से मैं दूर रखूँ, तो उस चीज़ से मैंने अपनी बेटी को बचाया। क्योंकि मेरी बेटी यदि संस्कारवान बनेगी, अच्छी बनेगी, तो जिंदगी में बहुत कुछ कर पाएगी।
ये तो पिता ने भी कहा कि बहुत बड़ा योगदान माँ का है, क्योंकि वो नौकरी पर होते थे और आप पूरी तरह से पढ़ा रहे होते थे। अच्छा, अब आप बताएं कि मनु से अब जब आपकी बात होगी तो क्या कहने वाले हैं पहला शब्द?
मैं ये कहूँगा बेटा खाने का ध्यान रखना और नींद अच्छे से लेना, और अभी दो इवेंट बाकी हैं, ज़्यादा हवा में नहीं उड़ना है, आराम से खाओ पियो और सो जाओ।
वो हवा में उड़ती भी नहीं है वैसे।
हाँ मैं ये कहूँगा दो इवेंट।
अच्छा, अब जब ये सोसाइटी के लोग, रिश्तेदारों के फोन,
ये ये बोलते हैं मनु को सीधा ये बोलते हैं यस चैंपियन, कैसी है मेरी चैंपियन, ये बोलते हैं हमेशा जब भी मनु का कॉल आएगा ये ये शब्द बोलते हैं, यस चैंपियन।
चैंपियन बेटी है, चैंपियन बेटी। मैं कहता हूँ मेरी चैंपियन बेटी कैसी है आज, आज का क्या हाल है, तबीयत कैसी है, खाना वाना का क्या हाल है।
हाँ,
शूटिंग को छोड़ के सब बात कर लेते हैं हम,
मतलब प्रेशर नहीं बनाना है, दिमाग में प्रेशर नहीं रखना है बिल्कुल भी।
कल शाम को जो मनु ने बातें करी लगी नहीं रहा थी कि मनु का मैच है कल। हाँ,
शूटिंग के बारे में बात नहीं करते हम,
अभी शाम को जैसे हम चारों इकट्ठे होते हैं, हम चारों इकट्ठे होते तो बेटा मेरा स्पेशली कुछ ऐसी चीजें ढूंढ के लेके आता है ताकि हम दोनों हट जाते हैं ग्रुप से, वो दोनों बहन भाई बतियाते हैं दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट।
शूटिंग मेडल ये सब बातें नहीं करते।
तो मैंने बोल रखा कि बेटा इतना कुछ उसको मोटिवेट करना कि वो खुशी खुशी खेल पाए। तो बेटे की ड्यूटी है अब मैच के टाइम में।
मनु के अभी मनु का जो अभी समय है उसके उसके लिए मैंने बेटे की ड्यूटी लगा रखी है कि अब तुम मनु को जितना करो, मोटिवेट करो, जितना हंसाओ हंसाओ तुम बस।
अच्छा, ये ये जब नतीजे ये जब नतीजे आए तो अब तो राष्ट्रपति ने मुबारकबाद दे दी, मुख्यमंत्री ने मुबारकबाद दे दी, प्रधानमंत्री की मुबारकबाद आ गई।
तो दोनों बहन भाई आपस में बतियाते हैं। हाँ। हाँ।
देखिए, परिवारजनों को जब हम सुन रहे थे तो एक एक्साइटमेंट है, उनकी जो माता है वो बता रही है कि क्या संघर्ष की कहानी है, लेकिन उन्होंने अपनी बेटी के लिए आगे क्या परोसा जिसकी वजह से आज manu bhaker की हर ओर चर्चा हो रही है। इस बातचीत को आगे बढ़ाएंगे और उनके संघर्ष के पीछे की कहानी और वो मनु के लिए कैसे एक मेंटोर बनी उसको लेकर भी बातचीत करेंगे।
आज तो पता ही नहीं यार,
बिल्कुल बिल्कुल, संघर्ष की बात जान लेते हैं, क्योंकि संघर्ष बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है, तो किस तरह का संघर्ष रहा है इस पर बात करने के लिए हमारे साथ उनकी माँ है। अगर हम संघर्ष की बात करें, आज कामयाबी सबको दिखाई दे रही है, लेकिन हम संघर्ष की बात करें तो संघर्ष को आप कैसा याद करना चाहेंगे?
मेरे ससुराल की लाइफ में मेरे इतने उतार चढ़ाव मेरी लाइफ में आए, मतलब कि एक औरत जब टूटती है ना तो पूरी तरह टूट ही जाती है, फिर संभल संभल के उठना भी पड़ता है। तो सभी महिलाओं को मैं यही संदेश देना चाहूँगी कि जब आपके पति, मेरे पति भी विदेश में नौकरी करते थे, छः महीने में आते थे तो छः महीने तो दुनिया ही पलट जाती थी। कई बार तो ऐसा ही होता था मेरे साथ में, मैं इनको अपनी तकलीफें बताती नहीं थी क्योंकि अकेले रहते थे हम, तो मैं फिर भी बच्चों के साथ में अपना समय बिता लेती थी। तो मैं बहुत सी ऐसी महिलाएं थी जिनके बच्चे मेरे पास पढ़ने आते थे स्कूल में, फौज फौज में नौकरी करते, आर्मी में, एयरफोर्स में। मैं सबको एक ही बात बोलती थी कि वो देश की रक्षा कर रहे हैं, हमारा दायित्व है घर को संभालना और बच्चों को जिंदगी में आगे बढ़ाना। तो घर से बाहर निकलिए और अपने बच्चों को समय दीजिए। पेरेंट्स मीटिंग होती थी, मैं स्पेशली महिलाओं को ही बुलाती थी, बच्चों की माताओं को ही बुलाती थी कि आप आइए, जुड़िए मेरे से और ज़िंदगी में आगे बढ़ने का एक यहाँ से संकल्प करके जाएँ। तो मैंने बहुत महिलाओं को ऐसे सिखाया और वो घर से बाहर निकली हैं और आज भी मुझे बड़ा याद करती हैं वो।
अच्छा, एक खिलाड़ी के तौर पर बात करें तो कई बार उतार भी आते हैं लाइफ में, चढ़ाव भी आते हैं, तो मनु की ज़िंदगी में ऐसा कब आया कि एज ए खिलाड़ी उसके ज़िंदगी में कुछ बदलाव उसको लगे हों, कहीं डिप्रेस हुई हो, मन में कोई भावनाएं आई हों, और उसको किस तरह संभाला आपने?
वो टोक्यो ओलंपिक के बाद जब आई थी तब मेरे बेटे, मेरा बेटा है ना वो माइंडेड है, तो उसके प्लान बनते रहते हैं दिमाग में कि अभी बहन को कहाँ घुमाना है, उसको कहाँ मैं लेके जाऊँ। तो वो दोनों बहन भाई गाड़ी लेके निकल जाते हैं बाहर। तो उसने प्लान बनाया कि जब मनु आएगी ना पापा टोक्यो से तो हम जल्दी ही घर में आएंगे, तो दूसरे दिन हम साउथ में निकलेंगे घूमने के लिए, तो मनु को घुमाएंगे और मनु का थोड़ा सा मतलब मनु को मोटिवेट करेंगे। मनु का अंदर जो एक आ गया ना मेडल, मतलब मेरे साथ ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये सब उसके दिमाग में चल रहा था। हम लोगों ने 25 दिन का या 22 दिन का हमारा पिकनिक का प्लान था। हम वहाँ पे रुके रहे, जितने दिन हमने वहाँ पे हम घूमे फिरे, नई नई चीज़ें मनु के साथ में कर कोशिश कर रहे थे कि बेटी ये चीज़ करेगी तो इसके चेहरे पे हंसी आएगी, लेकिन 22 और 25 दिनों में मनु के चेहरे पे कोई खुशी नहीं झलकी, क्योंकि मनु को रह रह के अपना इस समय याद आ रहा था कि मेरे साथ ये क्यों हुआ, मैंने ऐसा क्या बुरा किया, कहाँ कमी रहेगी, मतलब यही सब चीज़ें उसको बड़ी दुखी कर रही थी। और साथ में हम लोग तो दुखी हो ही जाते हैं जब बच्चा दुखी तकलीफ में होता है तब। हाँ जी,
और अब जब ये जीत का जश्न का टाइम है पहला ब्राउन जीत लिया है देश के लिए, तो अब आपको क्या लग रहा है, अब उसके चेहरे पर किस तरह के भाव होंगे और जब बात होगी आपसे तो क्या बताएंगे उसको?
मेरा जश्न तो जी जिस दिन मेरी बेटी मेरी गोद में आई थी ना, उसी दिन मेरा जश्न मन गया था। तो मैं हर पल मतलब मेरी बेटी मेरे लिए जश्न के ही उसमें रहती है। मैं हमेशा खुश रहती हूँ अपने दोनों बच्चों के साथ में, उनके चेहरे पे खुशी देख के मैं इतनी खुश होती हूँ कि वो खुशी गोल्ड से ज़्यादा मेरे लिए मायने नहीं रखती। हाँ जी।
बिल्कुल, और देखिए दीपक, जिस तरह से manu bhaker के जो परिवारजन हैं, उनकी माता हैं, उनके पिता हैं, उनके जो विचार हैं वो कहीं ना कहीं बताते हैं कि आज जो manu bhaker ने इतिहास रचा और जिस तरह से अपना नाम बनाया, उसके पीछे कहीं ना कहीं उनके माता-पिता का भी बहुत बड़ा संघर्ष रहा है।
कई बार haryana की अगर हम बात करें देश के।
ठीक है दीपक, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।